So welcome back to Giants guys आप सभी होप करता हूँ काफ़ी ज़्यादा बढ़िया होंगे। और आज आपके लेके आया वीडियो एक काफ़ी ज़्यादा डिमांड में जो आईफोन है आज के टाइम पे भी, वो है आईफोन टेन एस। काफ़ी लोग क्वेश्चन करते हैं इसके बारे में कि आईफोन टेन एस आज भी 2023 में लेना वर्थ इट है और है तो क्या प्राइस होनी चाहिए, इसकी वैल्यू फॉर मनी क्या ये प्रोवाइड करेगा 2023 में या नहीं।
नहीं।
इसी के रिगार्डिंग वीडियो लेके आऊँ तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपको बता दूँ, एक वीडियो के नीचे छोटा सा सब्सक्राइब बटन होगा, उसे जाके मित्रों दबा दो।
इस सज्जन को क्या तकलीफ है भाई?
तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इसका जन्म कब हुआ था? इसका जन्म हुआ था 2018 में, यानी कि लॉन्च हुआ था ये 2018 में, तो काफ़ी ज़्यादा इसको टाइम लॉन्च हुए हो चुका है। और इसकी बॉडी की बात करें, इसमें आपको स्टेनलेस स्टील देखने को मिलेगा, ग्लास बैक है, इसमें ई सिम का सपोर्ट है और I P sixty eight की रेटिंग है, यानी कि आप इसको पानी में दो मीटर तक थर्टी मिनट्स के लिए ले जा सकते हो ईजिली, कोई दिक्कत नहीं आएगी अगर आपके पास ओरिजिनल फोन है। अगर खुला हुआ फोन आप परचेज करते हो किसी सेकंड हैंड मार्केट से, तब मैं उसकी गारंटी नहीं लेता। अगर आपके पास ओरिजिनल प्रोडक्ट है फिर तो आप दो मीटर तक थर्टी मिनट्स के लिए इसको डाल सकते हो। और इसका जो साइज है फाइव पॉइंट एट इंचज का है इसका साइज है पूरा डिस्प्ले का। यहाँ पीछे आप देख सकते हो दो कैमराज हैं, इसके नीचे की ओर एक स्पीकर ग्रिल है, चार्जिंग पॉइंट है। और आपको बताऊं आईफोन 10 और टेन एस में सिर्फ एक फर्क था इसकी बॉडी में, जो कि था इसके स्पीकर ग्रिल्स का। तो आप देख सकते हो आईफोन टेन एस के स्पीकर जो है तीन डॉट हो चुके हैं और आईफोन 10 में जो थे थोड़े ज्यादा थे। तो नेक्स्ट बात करें डिस्प्ले की, लेकिन उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसकी फेस आईडी, इसका फेस अनलॉक कैसा है। मैंने इसको पर्सनली यूज़ किया काफ़ी दिन, आईफोन टेन आर के साथ भी मैं एक कंपैरिजन लाने वाला हूँ काफ़ी जल्दी, तो चैनल को सब्सक्राइब कर ही लो, मैं बोल रहा हूँ दोबारा से। आईफोन टेन एस का फेस आईडी आज भी काफ़ी ज़्यादा को फास्ट देखने को मिलेगा, ज़्यादा फर्क नहीं है यार आईफोन 14 और आईफोन टेन एस में। अगर आप अपने मास्क के साथ आईफोन को यूज़ करते हो तो आईफोन टेन एस उस टाइम अनलॉक नहीं करेगा, क्योंकि ये सिर्फ फीचर आईफोन 12 और उसके ऊपर आईफोन में आया था। ऑब्वियसली आईफोन 11 भी ये चीज़ नहीं कर सकता। इसके डिस्प्ले की अगर बात कर लें थोड़ी सी, तो मैं आपको बताऊँ I think one of the best display था उस टाइम का, और आज भी 5.8 इंचेस का super retina OLED H D R ten Dolby vision support करता है, जो 625 निट्स की पीक ब्राइटनेस है। और आउटडोर आपको बिल्कुल भी इशू प्रॉब्लम कुछ भी नहीं होने वाला अगर आप इसे आउटडोर यूज करते हो। कंटेंट वॉचिंग करते हो, काफी ज्यादा मूवी सीरीज देखते हो, तो यार I think one of the best आज तक का डिस्प्ले है सुपर रेटिना ओलेड, जो कि इस आईफोन में आपको मिलेगा। इसमें आप वीडियो देख सकते हो कितनी अच्छी, कितने कलर कॉन्ट्रास्ट अच्छे हैं। आप इसकी डिस्प्ले तो देख ही सकते हो कितनी ज्यादा अच्छी है, और साथ ही साथ इसमें कलर जो है कॉन्ट्रास्ट काफी ज्यादा अच्छा है। आपको पता है एमोलेड डिस्प्ले में डार्कर्स जो है काफी ज्यादा अच्छे आते हैं colour as compare to LCD. अगर आपको एलसीडी डिस्प्ले और एमोलेड डिस्प्ले का डिफरेंस नहीं पता तो उसकी वीडियो मैंने ऑलरेडी चैनल पे अपलोड की है, नीचे लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप जाके चेकआउट कर सकते हो। और काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट एक फीचर जो मैं आज के आईफोन में मिस करता हूँ वो है थ्री डी टच। जिन्होंने इस फीचर को पहले यूज किया, आईफोन को यूज किया, वो इसे बिल्कुल मिस करते होंगे। ऑब्वियसली क्वालिटी जो डिस्प्ले की टॉप नॉच है, अगर आप कंटेंट मैंने बताया देखते हो कोई दिक्कत नहीं आएगी यार, मस्त देखो इसे बिल्कुल परचेज कर लो अगर आपको सिर्फ इस चीज के लिए परचेज करना है। साथ ही साथ इसमें स्टीरियो स्पीकर्स मिलेंगे, मतलब कि दोनों स्पीकर से मस्त आवाज आने वाली है। बात करें सबसे बड़ी इसकी प्लेटफॉर्म की, इसके प्रोसेसर की, कि ये आज भी 2023 में वर्थ इट है लेना या नहीं, तो मैं आपको बता दूं iOS 12 इसमें आपको इनबिल्ट मिलता था, यानी कि ए ट्वेल्व बायोनिक चिप मिलती थी 2018 में।
Four G B of RAM मिलेगी। साथ ही साथ इसका प्रोसेसर जो है, मैं आपको इस पे गेम रन करके दिखा रहा हूँ कॉल ऑफ़ ड्यूटी एक भी लैग देखने को नहीं मिलेगा। काफ़ी आज के टाइम पे बेस्ट प्रोसेसर मैं बोल सकता हूँ एंड्रॉइड किसी भी कंपेयर करना है। और अभी भी अनबीटेबल है यार ये। एट वाला बायोनिक इतनी पुरानी होने के बावजूद भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी और आईफोन मैं बोलूँगा थर्टीन फोर्टीन और as compare to iPhone ten S में ज़्यादा डिफरेंस नहीं मिलेगा अगर आपको प्रोसेसर की बात करनी है। प्रोसेसर के मामले में कोई दिक्कत नहीं गेमिंग आपको करनी बिल्कुल ले सकते हो। बस इसमें एक फ़र्क पड़ता है कि आपको स्क्रीन थोड़ी छोटी मिलती है, अगर गेमर्स को बड़ी स्क्रीन प्रेफर करनी है तो ऑब्वियसली वो आईफोन 11 की ओर जा सकते हो या फिर आईफोन 10 आर की ओर। आईफोन 10 आर की भी वीडियो जल्दी आने वाली है। चैनल पर वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर ही लो। नेक्स्ट बात करूँ मैं कैमरास की, आजकल हर किसी को रील्स पे नाचना है ऑब्वियसली तो कैमराज उनके लिए काफ़ी ज़्यादा मैटर करते हैं और आईफोन अपने कैमराज के लिए भी काफ़ी जाने जाते हैं। तो आपको बताऊँ, इसमें आपको दो कैमराज मिलेंगे, एक मिलेगा ट्वेल्व मेगा का वाइट एंड ट्वेल्व मेगा का टेलीफोटो। इसमें आपको अल्ट्रा वाइड नहीं देखने को मिलेगा, जिससे अगर आपको व्लॉगिंग वगैरह करनी है तब शायद ये आपके काम का नहीं है, तब आप आईफोन इलेवन जाओ अगर आपको अल्ट्रा वाइड लेंस चाहिए। लेकिन अगर आपको पोर्ट्रेट फोटोज खींचनी है तो काफी ज्यादा अच्छा कैमरा है यार इसका। पोर्ट्रेट मोड वगैरह काफी अच्छे आते हैं और फोटोज आज के टाइम पे भी आप देख सकते हो कितनी अच्छी है, क्वालिटी काफी ज्यादा अच्छी है। और इसका फ्रंट कैमरा जो है सेवन मेगा पिक्सल का, जिसपे आप ten eighty P sixty F P S तक रिकॉर्डिंग कर सकते हो। और जो मेन कैमरा थी उसकी बात करना भूल गया मैं, फोर के सिक्सटी एफ पी एस तक रिकॉर्डिंग कर सकते हो। तो कैमराज आज भी डिसेंट, डिसेंट से ऊपर ही बोलूंगा मैं, काफी अच्छे कैमराज हैं आज के टाइम पे भी। इस प्राइस रेंज पे अगर आपको मिलते हैं तो काफी ज्यादा अच्छे हैं, फिर तो आप बिल्कुल ले लो।
ओके।
मैं बोलूँगा एक फुल पैकेज है आज के टाइम पे अगर आपको ये परचेज करना है, अगर आपको कोई आईफोन चाहिए, आईफोन टेन एस से बेटर बजट आईफोन कोई भी नहीं होगा इस टाइम पे आपके लिए। अब जल्दी से बात करूँ इसकी बैटरी की, तो नए फोन की जो थी two thousand six hundred fifty eight M H की बैटरी हुआ करती थी। ऑब्वियसली थोड़ा टाइम पहले बंद हो चुके हैं, थोड़ा क्या काफ़ी टाइम पहले बंद हो चुके हैं ये फोन, तो नया फोन तो नहीं मिलेगा। अगर आप सेकंड हैंड मार्केट से जा रहे हो लेने तो मैं आपको बोलूँगा उसकी बैटरी देख के लेना। और मैं आपको बताऊँ इसमें प्रॉब्लम्स क्या आएंगी यार, जो कि आपको 2023 में फेस करने पड़ेंगी ऑब्वियसली। तो सबसे पहले प्रॉब्लम की बात करूँ, अगर आप इसे लॉन्ग टर्म के लिए ले रहे हो, अगर तीन चार साल चलाने के लिए ले रहे हो, तो शायद आपको थोड़ी प्रॉब्लम आ सकती है, क्योंकि इसमें आपको नेक्स्ट ईयर जो लास्ट अपडेट मिलेगा सॉफ्टवेयर का, नेक्स्ट क्या है इसी ईयर मतलब सितंबर में आपको आई ओ एस सेवनटीन का लास्ट अपडेट मिलेगा। फिर नेक्स्ट ईयर से आपको कोई अपडेट्स नहीं मिलने वाले, लेकिन काफ़ी टाइम तक सिक्योरिटी अपडेट्स वगैरह चलते रहते हैं, उसके बाद हो सकता है आपको कोई प्रॉब्लम आ भी जाए। नेक्स्ट बड़ी प्रॉब्लम है फाइव जी इसमें नहीं सपोर्ट करता, कोई भी फाइव जी बैंड्स नहीं है। अगर आपको फाइव जी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अगर आपको फाइव जी फ़ोन चाहिए फिर तो ये आपके लिए नहीं बना, फिर आप आईफोन ट्वेल्व की ओर चले जाओ, क्योंकि उससे नीचे आईफोन इलेवन भी फोर जी ही फ़ोन है। और फाइनली इसकी प्राइसिंग की बात करें, मैंने कितने का परचेज किया तो मैं आपको बताऊं, ये मैंने सेकंड हैंड परचेज किया, हंड्रेड परसेंट बैटरी हेल्थ के साथ, स्क्रैचलेस कंडीशन है। इसका मैंने दिया है twenty thousand five hundred. Non है तो हो जाता है। अगर आपको इससे भी सस्ते में मिल जाएगा काफ़ी जगह पे आईफोन टेन एस, लेकिन ये सिक्सटी फोर जी बी वाला वेरिएंट है, बट वो कंडीशन वाइज फिर उतने अच्छे नहीं होते हैं, तो फ़ोन खुले होते हैं। अदरवाइज मैं आपको बताऊं आईफोन इलेवन भी अठारह अठारह हज़ार के मिल रहे हैं, लेकिन टूटे फूटे हुए। तो आप देख के लेना आप क्या प्रोडक्ट ले रहे हो। और बस ये था, अगर 2023 में मेरा ओपिनियन मानोगे तो बिल्कुल ले लो इस फ़ोन को, कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। और फ्यूचर में आप याद रखोगे कि आपने एक सेक्सी हैंडसम यूट्यूबर को फॉलो किया था।
भाईजान कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये? मतलब कुछ भी।
Thank you, bye. मजाक करो, बाय।